शिव शंकर भगवान की जय। हिंदू धर्म में कई त्यौहार काफ़ी खास होते हैं, जिनमें से एक महाशिवरात्रि है। यह पर्व फागुन कृष्ण चतुर्थी पर मनाया जाता है। मानता है कि इस दिन भगवान शिव का विवाह हुआ था। भगवान भोलेनाथ की उपासना करने से मनुष्यों को जीवन में सुख की प्राप्ति होती है। ऐसी मानता शिवरात्रि के दिन व्रत करने, मंत्र जाप और रात्रि जागरण का विशेष महत्व बताया गया है। महाशिवरात्रि के दिन चार पहर की पूजा करने का विधान है। माना जाता है कि इन चार पहर में पूजा करने से मनुष्य को धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की प्राप्ति होती है। चलिए जानते हैं चार पहर की पूजा। प्रथम पहर। प्रथम पहर की बात करें तो ये पूजा सामान्य शाम के समय पर होती है। इस दौरान भगवान शिव पर दूध अर्पित किया जाता है। इसके अलावा उनका जल की धारा से अभिषेक होता है। इस पहर की पूजा में शिव मंत्र का जाप या शिव स्तुति विशेष फलदायी होती है। ये पूजा शाम छः बजे से नौ बजे के बीच में की जाती है। दूसरे पहर। दूसरे पहर की बात करें तो इसमें भगवान शिव को दही अर्पित किया जाता है। इसके अलावा उनका जलाभिषेक किया जाता है। दूसरे पहर में शिव मंत्र का जाप करना चाहिए। दूसरे पहले की पूजा से मनुष्य को धन समृद्धि की प्राप्ति होती है, ऐसी मानता है। ये पूजा रात्रि नौ बजे से लेकर बारह बजे के बीच की जाती है। तीसरे पहर। तीसरे पहर में शिव जी को घी अर्पित किया जाता है। इसके बाद उनका जलधारा से अभिषेक किया जाता है। तीसरे पहर में शिव स्तुति करना विशेष फलदायी माना जाता है। इस पहर में भगवान भोलेनाथ का ध्यान करना लाभकारी होता है। माना जाता है इस पहर में पूजा करने से व्यक्ति की सभी मनोकामना पूरी होती है। ये पूजा मध्य रात्रि बारह बजे से लेकर तीन बजे तक होती है। चौथे पहर की पूजा जय माना जाता है। चौथे पहर में भगवान शिव की आराधना करने से मनुष्य के पाप नष्ट होते हैं और वह व्यक्ति मोक्ष प्राप्त करने का अधिकारी होता है। इस दौरान भगवान शिव को शहद अर्पित करना बहुत अच्छा माना जाता है। शहद अर्पण के बाद उनका जलाभिषेक किया जाता है। इसके अलावा चौथे पहर में शिव मंत्र का जाप और स्तुति दोनों ही फलदायी बताई गई हैं। यह पूजा सुबह तीन बजे से लेकर छः बजे के बीच में की जाती है। संपूर्ण भारतवर्ष में उपवास या व्रत महाशिवरात्रि पर्व का एक महत्वपूर्ण अंग है। इस दिन बहुत से लोग उपवास रखते हैं। हिंदू धर्म में दूसरे त्योहारों पर जहां पूजा के बाद भगवान को भोग लगाकर प्रसाद ग्रहण किया जाता है, वहीं शिवरात्रि का व्रत पूरे दिन चलता है और सुबह सूर्य उदय के पश्चात ही इसको खोला जाता है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, लाइक करना, शेयर करना। जो मेरी वीडियो पर पहली बार आए हैं, प्लीज़ वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जिन्होंने सब्सक्राइब करके रखा उनका मैं दिल से धन्यवाद करती हूँ। शिव भोले बाबा की कृपा से सबका जीवन सुखमयी हो। हर हर महादेव।